नमस्ते, मैं Dr Shravan Bohra, Gastroenterologist एवं liver रोग विशेषज्ञ, अपोलो हॉस्पिटल Ahmedabad. आज आपको pancreatitis रोग के बारे में कुछ जानकारी देना चाहूँगा। pancreatitis को जानने से पहले पेनक्रियाज को जानना ज़रूरी है। पेनक्रियाज नाम की एक ग्रंथि है जो पेट के ऊपरी हिस्से में पाई जाती है। उसका आकार एक छोटे केले जितना होता है और उसका वज़न करीब 100 से 150 ग्राम के बीच होता है। पेनक्रियाज नामक ग्रंथि से पाचक रस बनते हैं जो अपने खाने को पचाने का महत्वपूर्ण काम करते हैं। पेनक्रियाज में से इंसुलिन नाम का एक हार्मोन भी बनता है जिसे आप सब लोग बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। यही इंसुलिन अपनी बॉडी में ब्लड शुगर को कंट्रोल करने का काम करता है और यह एक बेहद महत्वपूर्ण काम है। तो यही पेनक्रियाज नाम की ग्रंथि जब बीमार हो जाती है, यानी कि उसमें सूजन आ जाती है, तो हम उसको pancreatitis बोलते हैं। पेनक्रियाज में सूजन आने का मतलब है कि पेनक्रियाज का आकार थोड़ा बढ़ जाता है, उसका कलर थोड़ा सा और ज़्यादा पिंक हो जाता है और उसमें से कुछ ऐसे केमिकल रिलीज़ होते हैं जो पेनक्रियाज और, और अपने पेट को ही नहीं बल्कि पूरे शरीर को बुरी तरह से बीमार कर देते हैं। क्या है ये pancreatitis? pancreatitis दो तरह की होती है। एक acute pancreatitis. एक्यूट का मतलब यह बीमारी एक दो तीन दिन से शुरू हुई है और फिर ये बीमारी धीरे-धीरे बढ़ भी सकती है या नहीं भी बढ़ सकती है, ठीक भी हो सकती है। और दूसरी है chronic pancreatitis. Chronic pancreatitis का मतलब ये है कि पेनक्रियाज में एक बार, दो बार, कई बार सूजन आती रहती है और धीरे-धीरे पेनक्रियाज कमज़ोर होता चला जाता है, पेनक्रियाज का आकार छोटा हो जाता है, वो सूख भी सकता है और उसमें पथरी भी हो सकती है। इसको हम chronic pancreatitis कहते हैं। लेकिन आज मैं आपको acute pancreatitis के बारे में बताना चाहूँगा। अगली बार अपन chronic pancreatitis की भी चर्चा करेंगे। क्या है acute pancreatitis के लक्षण? तो acute pancreatitis की बीमारी अभी-अभी शुरू हुई है, यानी कि आजकल या अगले एक दो दिन में, बस ज़्यादा लंबी नहीं, लेकिन होने के बाद ये लंबी चल सकती है, वो अलग बात है। इसके क्या है लक्षण? pancreatitis का सबसे पहला लक्षण है पेट के ऊपरी हिस्से में दर्द होना। ये देखिए, ये पेनक्रियाज नाम की ग्रंथि है, ये पेनक्रियाज नाम की ग्रंथि है जो कि पेट के ऊपरी हिस्से में अपने नाभि से करीब 5-7 सेंटीमीटर के ऊपर पेट के अंदर पाई जाती है। और इसके अंदर जब सूजन आती है तो दर्द होता है, उल्टी होती है, बुखार आता है, अपनी भूख एकदम कम हो जाती है। और ये पेनक्रियाज का जो दर्द है, pancreatitis का दर्द, वो पेट के ऊपरी हिस्से से पीठ में भी जा सकता है। तो अगर कोई दर्द जो पेट के ऊपरी हिस्से में भी है और जो पीठ में जा रहा है तो उसके pancreatitis होने के चांस काफ़ी ज़्यादा है।
इसके साथ बुखार हल्का भी हो सकता है, तेज़ भी हो सकता है और ये दर्द एक दो घंटे भी रह सकता है, चार चौ चार छः घंटे भी रह सकता है, एक दो दिन भी रह सकता है और लंबा भी चल सकता है। जितना लंबा और तेज़ दर्द होगा उतनी ही ज़्यादा सीवियर pancreatitis मानी जाएगी। और इस पेनक्रियाटिक पेन का सबसे बड़ा फीचर ये होता है कि जब आप आगे की तरह झुकेंगे, कि if you lean forward, तो आपका ये दर्द काफ़ी कम हो जाएगा। तो अगर किसी का दर्द आगे झुकने से ठीक हो रहा है तो इसका मतलब वो दर्द शायद पेनक्रियास से उत्पन्न हो रहा है। क्या है pancreatitis के कारण? आखिर क्यों कुछ बदनसीब लोगों को ये बीमारी होती है? pancreatitis का सबसे मुख्य कारण है ज़्यादा शराब पीना। जो लोग रेगुलर रूप से ज़्यादा शराब पीते हैं, महीनों से बरसों से पी रहे हैं, तो उन लोगों में पेनक्रियाज में सूजन आती है और उनको pancreatitis नाम का रोग हो सकता है, जो कभी-कभी बहुत कष्टदायक होता है। pancreatitis का दूसरा सबसे मुख्य कारण है पित्ताशय की पथरी। अगर पित्ताशय में छोटी-छोटी सी पथरियां हैं और उनमें से अगर एक पथरी या पथरी के कण, छोटा सा कण भी जो कि एक मूंग के दाने जितना हो सकता है, अगर निकल करके पित्त की नली के जैसे ये दिख रहा है आपको, ये पित्ताशय है, इसके अंदर ये पथरी दिख रही है आपको, यहाँ से एक पथरी निकल करके अगर पित्त की, ये पित्त की नली है, हरे रंग की जो नस दिख रही है वो पित्त की नली है, अगर पित्त की नली के नीचे वाले हिस्से में अगर एक छोटी सी पथरी भी फंस जाए तो उससे बैक फ्लो की वजह से इस पेनक्रियाज, ये पेनक्रियाज नाम की ग्रंथि है पीले रंग की, इसमें सूजन आ जाएगी और इसमें सूजन आने से तेज़ दर्द होगा। तो ये pancreatitis का दूसरा सबसे बड़ा कारण है। तीसरा pancreatitis का कारण है कुछ दवाइयाँ। कुछ दवाइयाँ ऐसी है जैसे कुछ डायूरेटिक है या एक एजोथायाप्रिन नाम की दवाई है। ये दवाइयाँ अगर आप लंबे समय से ले रहे हैं तो आपको pancreatitis होने की संभावना रहती है। और अगला कारण है pancreatitis का कुछ वंशागत रोग, जैसे अगर आपका ट्राइग्लिसराइड बहुत ज़्यादा है या आपके परिवार में और लोगों को पहले कई बार pancreatitis हो चुकी है, जिसको कि हम लोग हेरिडिटरी pancreatitis बोलते हैं, तो ये आपको भी हो सकती है और ऐसे में आपको इस तरह का दर्द होगा और उसका आपको जांच और इलाज करवाना चाहिए। pancreatitis को और कारण है, जैसे अगर आपके पेट में ज़ोर से चोट लग जाए तो आपको pancreatitis हो सकती है। और अगर आपने ERCP नाम का प्रोसीजर करवाया है, जिसमें पित्त की नली में से पथरी निकाली जाती है या पेनक्रियाज की नस में से पथरी निकाली जाती है, तो इस प्रोसीजर के बाद भी तीन चार या पाँच प्रतिशत लोगों को pancreatitis नाम का रोग हो सकता है। और हाँ, करीब बीस प्रतिशत रोगियों में सब जांचें करने के बाद भी अगर हमको कोई कारण नहीं मिले तो फिर हम इसको बोलते हैं pancreatitis ऑफ अननोन कॉज, तो ये भी आपको हो सकती है। इसमें आपको, इसमें जांच के बाद कोई कारण नहीं मिलता है। अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि आखिर डॉक्टर को या आपको कैसे मालूम पड़ेगा, how can we confirm, अपन सबूत के साथ कैसे बोल सकते हैं कि हाँ ये दर्द pancreatitis का ही है और कुछ भी नहीं है। तो इसके लिए कुछ ब्लड की जांचें होती है, जैसे ब्लड में amalyse और lipase नाम की जांच होती है, वो अगर बढ़े हुए हैं फिर ब्लड के काउंट, ब्लड के डब्ल्यू बी सी काउंट्स इसमें हाई होंगे, सी आर पी नाम का एक ब्लड का टेस्ट होता है वो काफ़ी ज़्यादा होगा। ये सब pancreatitis में देखे जाते हैं।
लेकिन उसको और साबित करने के लिए हम पेट की एक अल्ट्रासाउंड नाम की जांच करेंगे, जिसको सोनोग्राफी बोलते हैं। उससे मालूम पड़ जाएगा कि कहीं पेनक्रियाज में सूजन तो नहीं आ गई है, पेनक्रियाज का आकार बड़ा तो नहीं हो गया है। उससे भी आगे एक टेस्ट है CT scan. CT scan से pancreatitis का एकदम पक्का निदान हो जाएगा। पेनक्रियाज में कितनी सूजन है, पेनक्रियाज की नस में कोई खराबी तो नहीं है, पेनक्रियाज pancreatitis का कारण पित्ताशय की और पित्त की नली की पथरी तो नहीं है, और ये pancreatitis की बीमारी हल्की है, मध्यम है या भारी है, तो ये सब CT scan से मालूम पड़ेगा। तो ये जांचों से हम लोग कंफर्म कर सकते हैं। पेनक्रिया pancreatitis की सीवियरिटी तीन तरह की होती है, एक माइल्ड यानी कि हल्का, एक मॉडरेट यानी कि मध्यम, और एक सीवियर यानी कि बहुत ज़्यादा। तो आपको हल्की है, मध्यम है या सीवियर है, ये डॉक्टर के लिए जानना ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपको सीवियर pancreatitis है तो शायद आपको ICU में रखना पड़ेगा और आपके ऊपर थोड़ा जान का खतरा भी है। Mild to moderate pancreatitis generally दवा से ठीक हो जाती है और मरीज़ को ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है। माइल्ड pancreatitis का मरीज़ मुश्किल से एक दो दिन अस्पताल में रहता है और उसके बाद हम उसकी छुट्टी कर सकते हैं। मॉडरेट वाला अक्सर एक सप्ताह तक अस्पताल में उसको रहना पड़ सकता है मजबूरी में, क्योंकि उसका दर्द थोड़ा लंबा चल रहा है, लेकिन फिर भी उसमें जान का खतरा इतना नहीं है। लेकिन हाँ, सीवियर pancreatitis में निश्चित रूप से जान का खतरा है, चाहे हम कितना ही अच्छा इलाज करें। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि आखिर क्या है वो इलाज। pancreatitis के मरीज़ को जब दर्द होता है, उल्टी होती है, बुखार होता है, उसका पेट फूल जाता है, उसकी आंत की गति एकदम कम हो जाती है और उसकी सांस की गति तेज़ हो जाएगी। अगर pancreatitis के मरीज़ को तेज़ बुखार है, उसकी धड़कन तेज़ है और उसकी श्वास की गति तेज़ है और वो भी दो तीन दिन से ऐसा ही चला आ रहा है, तो इसका मतलब ये मरीज़ सीवियर pancreatitis की तरफ जा रहा है और ऐसे मरीज़ को एडमिट करना बेहद ज़रूरी होता है। एडमिट करके हम उस मरीज़ के दर्द को कंट्रोल करने की दवाइयाँ देंगे, उसके मुंह से उसकी खुराक बंद कर देंगे क्योंकि उसको लगातार उल्टी हो रही है, उसको हम ड्रिप से आईवी ग्लूकोज और विटामिन्स वगैरह देंगे। अगर उसका पेट फूल गया है तो हम नाक में एक पतली सी नली लगाएंगे और नली के ज़रिए पेट में से जो एसिड और जो पानी है वो बाहर निकालेंगे, हवा बाहर निकालेंगे, ताकि उससे मरीज़ को थोड़ा आराम मिलेगा। उसके आगे इलाज करने के लिए अगर हमको ऐसा लगता है कि हाँ उसके पित्त की नली में कोई पथरी है जिसकी वजह से ये pancreatitis हुई है, तो हम एक एमआरआई नाम की जांच करते हैं जिसको MRCP बोलते हैं। MRCP से पक्का हो जाएगा कि उसकी पित्त की नली में कोई पथरी तो नहीं है। और अगर पथरी है तो उस पथरी को निकालने के लिए, जैसे आप ये देख रहे हैं ये पित्त की नली है, इसके अंदर ये पथरी दिख रही है आपको छोटी सी, तो इसको निकालने के लिए मुंह से दूरबीन लगा के मरीज़ को बेहोश करके एक छोटा सा प्रोसीजर किया जाता है जिसको ERCP कर, कहते हैं। ERCP के दौरान हम दूरबीन के से के ज़रिए इस पथरी को बाहर निकाल देंगे और ऐसा करने से pancreatitis में बहुत तेज़ी से मरीज़ को फ़ायदा होगा। उसके बाद में जिन लोगों को सीवियर pancreatitis होती है उनको ICU में भर्ती करना पड़ता है।
और उनको हम विशेष निगरानी में रखते हैं क्योंकि उनको जान का खतरा होता है। उनका बीपी कम हो सकता है, उनका पेशाब बंद हो सकता है, उनका पेट बुरी तरह से फूल सकता है, सीवियर इन्फेक्शन और सीवियर pancreatitis से उनका बीपी कम हो सकता है और कभी-कभी ऐसे मरीज़ बेहोश भी हो सकते हैं, उनमें जान का खतरा भी होता है। ऐसे मरीजों को ICU में रखते हैं और अगर उनका ऑक्सीजनेशन कम है और हमको लगता है कि उनके लंग्स में काफ़ी ज़्यादा सूजन है, पानी का भराव है, तो उनको वेंटिलेटर पे रखना पड़ेगा। अगर उनका पेशाब बंद हो गया है तो उनका किडनी का डायलिसिस करना पड़ेगा। और अगर pancreatitis की वजह से पेट के अंदर पेट फूल गया और अंदर काफ़ी पानी का भराव है, कभी-कभी वो पानी रस्सी में भी बदल सकता है सीवियर इन्फेक्शन की वजह से, तो उसको सुई लगा करके ड्रेन करके बाहर निकालना होता है। और कभी ज़्यादा पानी भर गया है, पेनक्रियाज गल करके ख़राब हो गया है और मरीज़ पाँच सात दस दिन से बीमार है, वो ठीक नहीं हो रहा है, तो ऐसी हालत में हम लोग मुंह से दूरबीन लगा के पेट के रास्ते पेनक्रियाज में जाते हैं और फिर पेनक्रियाज में जो गंदा पानी, जो, जो, जो गला हुआ पेनक्रियाज का टिश्यू है उसको बाहर निकाल देते हैं दूरबीन के जरिए, जिसको नेक्रोसेक्टमी बोलते हैं। ऐसा करने से मरीज़ की हालत में सुधार होता है। ऑब्वियसली हम ऐसे मरीज़ को आईवी antibiotics देते हैं इस उम्मीद में कि शायद इस इन्फेक्शन को हम दवा और ड्रेनेज के ज़रिए पूरी तरह से ठीक कर सकें। और कभी-कभी ड्रेनेज के बाद में हम जो बिगड़ा हुआ पेनक्रियाटिक टिश्यू है उसको निकालने के लिए पेनक्रियाज के अंदर स्टेंट लगा देते हैं स्टमक के रास्ते से, जिसको पेनक्रियाट जिसको हम लोग स्टेंट प्लेसमेंट बोलते हैं। ऐसा करने से पेनक्रियाज का गंदा टिश्यू स्टमक के ज़रिए बाहर निकल करके मरीज़ को राहत पहुंचाएगा। और जब ये सब चीज़ें भी काम नहीं करेगी तो फिर मरीज़ का ऑपरेशन करना पड़ता है। जहाँ तक हो सके pancreatitis, pancreatitis होने के तीन चार वीक तक हम मरीज़ का ऑपरेशन नहीं करना चाहते, क्योंकि ऐसे में ऑपरेशन करने में मरीज़ को रिस्क ज़्यादा रहती है। और अगर मरीज़ चार वीक तक का समय निकाल दे और अगर उसको जान का खतरा नहीं है तो ऐसा ऑपरेशन चार वीक के बाद किया जाता है। जनरली ऑपरेशन काफ़ी बड़ा होता है, कुछ घंटों तक चलेगा। ऑपरेशन के बाद भी मरीज़ को ICU में रहना पड़ेगा। पर हाँ, जब उसकी जान बचानी होती है तो उसके लिए हम, हमें जो करना है वो हम करने को तैयार है और सर्जरी भी उसका एक अच्छा ऑप्शन है। अब और हम क्या कर सकते हैं? अगर आपको एक बार pancreatitis हो गई है जो कि माइल्ड और मॉडरेट थी, आप ठीक होकर घर चले गए, आपके लिए खुशी की बात है। लेकिन कुछ लोगों को pancreatitis का सेकंड अटैक भी हो सकता है, थर्ड अटैक भी हो सकता है। तो ऐसे मरीज को हम लोग क्या सलाह देंगे, उसका कारण मालूम करते हैं। जैसे अगर पित्त की नली में पथरी से pancreatitis हुई है तो मरीज़ को ऑपरेशन करके अपना पित्ताशय निकलवा देना चाहिए, गॉल ब्लैडर निकाल देना, निकलवा देना चाहिए। ऐसा करने से उसको वापस pancreatitis नहीं होगी। अगर कोई मरीज़ शराब पी रहा है और शराब पीने की वजह से pancreatitis हुई है तो उसको शराब को छोड़ देना चाहिए, उसी में उसकी बुद्धिमानी है। अगर किसी मरीज़ का ट्राइग्लिसराइड ज़्यादा है तो हम दवा दे करके उसको कम कर देंगे ताकि उसको pancreatitis नहीं होगी। तो इस तरह से हम pancreatitis को प्रिवेंट भी कर सकते हैं।
क्या है prognosis? Mild moderate pancreatitis generally मरीज़ ठीक हो जाता है और ज़्यादातर रोगी वापस अपनी नॉर्मल ज़िंदगी जी लेते हैं, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। लेकिन हाँ, सीवियर pancreatitis वाले मरीज़ को काफ़ी ध्यान रखना पड़ता है, हमें भी और मरीज़ को भी, क्योंकि उसमें जान का खतरा तो है ही। अगर pancreatitis वापस होती है तो वो भी जानलेवा हो सकती है। तो सीवियर pancreatitis वाले को जब तक पूरा ठीक नहीं हो जाता उसको अस्पताल और डॉक्टर से संपर्क जारी रखना चाहिए। और कुछ लोगों को जब बार बार acute pancreatitis होती है, एक बार हुई, दो बार हुई, तीन बार हुई, तो फिर उन लोगों को chronic pancreatitis भी हो सकती है। तो ऐसे मरीज़ों को हमेशा डॉक्टर और अस्पताल के फॉलोअप में रहना चाहिए, यही उनके लिए फ़ायदे की चीज़ है। तो ये सब कुछ है acute pancreatitis के बारे में, जो एक खतरनाक सी बीमारी है, खास करके अगर सीवियर है। पर हाँ, अगर आप जल्दी अस्पताल की शरण में जाएंगे, अगर हम निदान करके उसका कारण मालूम कर लेते हैं और उस कारण को हटा देते हैं, तो कई बार मरीज़ पूरी तरह से ठीक हो जाता है, जो हमारे लिए और आपके लिए खुशी की बात है। और हाँ, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे आप ज़रूर अपने मित्रों के साथ शेयर कीजिएगा, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।